Hi everyone, welcome back to my channel simple home tips. जोड़ों के दर्द, कमर का दर्द, घुटने का दर्द, इन सभी के लिए आज मैं बहुत ही असरदार gharelu nuskha आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आप किसी और को भी यह नुस्खा बताएंगे तो आपको हमेशा दुआएं देंगे। यह नुस्खा बहुत ही साधारण है, बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन इसका इफ़ेक्ट बहुत ही ज़्यादा असरदार है। इससे इतना फ़ायदा होगा कि आपने कभी सोचा नहीं होगा। पहले दिन के ही इस्तेमाल से आपको फ़र्क दिखने लगेगा और 10 से 15 दिन में तो आपको जोड़ों के दर्द से बहुत ही ज़्यादा आराम मिल जाएगा। तो यह नुस्खा क्या है, कैसे बनाना है, कैसे इस्तेमाल करना है, इन सारी बातों की जानकारी के लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आजकल बच्चे हो, बड़े हो, बुजुर्ग हो, सभी को जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है। कुछ लोगों की शिकायत होती है कि जोड़ों से ग्रीस ख़त्म हो गया है, कटकट की आवाज़ आती है, या फिर आर्थराइटिस की शिकायत है, या फिर कुछ लोगों को डेंगू हो जाने के बाद या फिर किसी तरह का वायरल फीवर हो जाने के बाद भी बीमारी तो ख़त्म हो जाती है, लेकिन जोड़ों का दर्द रह जाता है, जिसके लिए काफ़ी सारे मेडिसिन्स भी लेते हैं लेकिन पूरी तरह ठीक नहीं हो पाता है। तो आप एक बार इस नुस्खे को आजमा कर देखिए, आप खुद कहेंगे कि वाह क्या नुस्खा आपने बताया है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फिर अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए देख लेते हैं कि इस नुस्खे को कैसे बनाना है। इस नुस्खे के लिए आपको एक गिलास दूध लेना है। करीब 250 से 300 एम एल दूध ले लीजिए और इसको अच्छी तरह से बॉईल कर लीजिए। जब अच्छी तरह से उबल जाए तो आपको तुरंत ही ग्लास में पोर कर लेना है और उसके बाद इसमें आपको मिलाना है एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ध्यान रखें कि प्योर हो, घर की पिसी हुई हो तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। उसके बाद इसमें मिलाना है एक चम्मच देसी गाय का घी। तो आप अपने आसपास के एरिया में देख लीजिए, अगर प्योर देसी गाय का घी मिल जाता है तो ज़्यादा बेहतर है। अब इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेना है। चाहे तो आप दो ग्लास में इस दूध को ट्रांसफ़र करके और आधा आधा करके अच्छी तरह से फेंट लीजिए, या फिर विस्कर की मदद से भी आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। जैसे भी हो, बस तीनों चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो जानी चाहिए। इन सारी चीज़ों को अगर आप गर्म दूध में ही बिल्कुल मिक्स करेंगे तभी अच्छी तरह से मिक्स हो पाएगा। मिक्स होने के बाद जब दूध गुनगुना रह जाए तो आपको इसको खड़े होकर ही पीना है। जी हाँ, खड़े होकर आपको घूट घूट कर पीना है और बीच बीच में हिलाते रहिए ताकि हल्दी पाउडर नीचे ना बैठ जाए। तो इस तरह से आपको पूरे ग्लास को खड़े होकर के और घूट घूट कर पी लेना है। आपको इस नुस्खे को सुबह और शाम दोनों टाइम लेना है।
लेकिन इसके साथ ही आप ध्यान रखिए, पानी जब भी आप पीजिए, आपको बैठ कर के पीना चाहिए, घूट घूट कर पीना चाहिए। तो पानी को आप बैठ कर पीजिएगा और इस नुस्खे को आपको खड़े होकर के पीना है। आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो आप सात से दस दिन तक इस नुस्खे को लगातार कीजिए, रेगुलर लीजिए। जब ठीक हो जाए, जब आपको लगे कि अब इसकी ज़रूरत नहीं है, तब इसको लेना आप बंद कर दीजिए। तो इस नुस्खे को आप एक बार ट्राई करके देखिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। उसके बाद अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर कीजिएगा कि आपको इस नुस्खे से कितना फ़ायदा हुआ। तो मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियो लेकर आती रहती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो आपसे जल्द मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।